Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ जो जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फॉर jkssb, jkp। तो प्रीवियस ईयर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए रहने वाले हैं, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के जीके के सेशन को। तो आप वीडियो को शेयर कर लीजिए, लाइक करें, सब्सक्राइब करिए चैनल को। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, पीडीएफ की तरफ बढ़ते हैं। आपको इसकी कंप्लीट जो पीडीएफ है वो भी मिल जाएगी उसकी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जरा फ्रेंड्स आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। The ninety one nine one first member, यानी कि फर्स्ट मेंबर आपने बताना है यूएन को, कौन सा मेंबर 191 वाला, ठीक है। तो 191st जो मेंबर है यूएन का वो आपने बताना है कौन सी कंट्री थी, स्विट्ज़रलैंड, ईस्ट तिमोर, स्वेजीलैंड या ताइवान। तो बात करूं जो आपका क्या हो जाता है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है, यूएन हो जाता है। तो जो वो ऑर्गेनाइजेशन थी 24 अक्टूबर 1945 को फॉर्म हुई थी, ठीक है। जो वर्ल्ड वार हुआ था, वर्ल्ड वार सेकंड के बाद ही जे कम इनटू एग्जिस्टेंस में आया था। जब जे फॉर्म हुआ था यूएनओ, उस समय इसमें 51 जो नेशंस थे। जो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन यूएनओ का हेडक्वार्टर था वो न्यूयॉर्क में था। जो इसके यूएन था, इसके ऑफिस जैसे कीनिया हो गया, स्विट्ज़रलैंड हो गया, ऑस्ट्रिया में भी था। और इसकी जो सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेज आ जाती है, जैसे यूएन यूनाइटेड नेशन अरेबिक आ जाती है, चाइनीज़ आ जाती है, इंग्लिश आ जाती है, और जो जनरल असेंबली आ जाती है, इसकी भी जो पॉलिसी जहाँ पे रहती हैं, ठीक है। तो इधर आपने बताना है इसका कौन सा जो वन नाइन्टी फर्स्ट मेंबर बना था किसका, यूएनओ का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि East Timor is the one ninety first member of the UN. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, where is the headquarter of oil and national gas commission? Oil and national gas commission का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई, देहरादून, दिगबोई, बड़ोदरा। तो इधर आपने चार ऑप्शनों में से बताना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बड़ोदरा में जो हेडक्वार्टर है किसका, जो oil and natural gas commission है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, the first Indian woman to scale Mount Everest was. First Indian woman बतानी है जिसने माउंट एवरेस्ट पे स्केल किया था। आरती शाह, आशा अग्रवाल, बचेंद्री पाल या रीता फेरिया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि बचेंद्री पाल ने जो फर्स्ट इंडियन वुमेन थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पे क्लाइंब किया था। तो आप भी साथ साथ में करते रहिए, अपना स्कोर जरूर बताएं आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। आपके लिए जो क्वेश्चन आर्मी, एसएससी, जीडी, jkp के लिए, jkssb के लिए, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, where was the first cotton mill in India establish? First cotton mill India में कहाँ एस्टेब्लिश हुई थी? सूरत, मुंबई, अहमदाबाद या कोयम्बटूर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपने जल्दी से करके बताना है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जो फर्स्ट कॉटन मिल थी वो मुंबई में फर्स्ट टाइम इंडिया में एस्टेब्लिश हुई थी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आपको इसकी कंप्लीट पीडीएफ भी मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा टेलीग्राम का, आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके वहां से फ्री ऑफ कॉस्ट सारी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, the system of open competition through examination for entering the civil service was introduce in.
जो ओपन कंपटीशन एग्जामिनेशन का था सिविल सर्विस ज्वाइन करने के लिए वो कब इंट्रोड्यूस हुआ था? 1813, 1853, 1833, 1858। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 1853 में जो फर्स्ट टाइम सिविल सर्विस के लिए कॉमन एग्जामिनेशन रखा गया था। Author of the business at the rate of speed of thought, तो बुक के ऑथर बताना है business at the rate speed of thought. Dick Francis, John Gray, Bill Gates या डेविड ब्लैक, डेविड बेल्डेक्सी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C Bill Gates इसका राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The International Court of Justice is located at, International Court of Justice कहाँ पे? जनेवा में, हैग्यू, एम्स्टर्डम या बीना में? तो इस क्वेश्चन का right answer option number B the Hague में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो प्रेजेंट है, ठीक है। तो जहाँ से आपके चार और क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। तो जहाँ पे आपने बताना है जो विक्रम साराभाई स्टेशन है वो कहाँ पे है, उसके बाद स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहाँ पे है, नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी कहाँ पे है, उसके बाद इसरो टेलीमेट्री जो ट्रैकिंग कमांड नेटवर्क वो कहाँ पे है, ठीक है। जहाँ पे आपको ऑप्शन दिए हैं डी और लिस्ट टू में पांच ऑप्शन आपको दिए हैं। तो इसका राइट आंसर आपने बताना है कैसे आपने जो विक्रम साराभाई स्टेशन है वो कहाँ पे है, ठीक है, कौन सा विक्रम साराभाई जो स्टेशन है वो कहाँ पे है, ठीक है। तो विक्रम साराभाई आपका जो स्टेशन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा इसका बेंगलुरु में, ठीक है। विक्रम साराभाई स्टेशन कहाँ पे हो जाएगा? बेंगलुरु में ही हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर आपका कहाँ पे हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका हैदराबाद में। स्पेस एप्लीकेशन सेंटर हैदराबाद में हो जाएगा। उसके बाद remote sensing agency, remote sensing agency आपकी कहाँ पे हो जाती है? रिमोट सेंसिंग एजेंसी आपकी ऑप्शन नंबर फाइव हसन में हो जाती है। ISRO telemetry tracking and command network आपका कहाँ पे हो जाएगा? वो आपका ऑप्शन नंबर टू अहमदाबाद में हो जाएगा, ठीक है। विक्रम साराभाई बेंगलुरु में, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर हैदराबाद में, national remote sensing agency Hassan में, ISRO telemetry tracking and command network आपका अहमदाबाद में हो जाएगा। तो जहां से भी आपके जो चार क्वेश्चन है वो कवर हो गए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Known as the lady with the lamp, lady with the lamp हम किसे बोलते थे? Sarojini Naidu, Joan of Arc, Mother Teresa या फ्लोरेंस नाइटिंगेल। इस क्वेश्चन का right answer option number D Florence Nightingale is known as the night with the lamp, lady with the lamp. आपको इसकी कंप्लीट पीडीएफ भी मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा टेलीग्राम का, आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके वहां से फ्री ऑफ कॉस्ट सारी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Murti Devi award was instituted by, Murti Devi award किसने इंस्टीट्यूट किया था? भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपने बताना है। Which of the following is the latest from India to recognise by the UNESCO World Heritage Site for the outstanding universal value? Siliguri Darjeeling Himalayan railway, Mahabodhi temple complex at Bodh Gaya, कालका शिमला रेलवे या रेड फोर्ट। यूनेस्को में अभी कौन सा जो, जो आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू के लिए ऐड हुआ है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपने बताना है वो कौन सा हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो इसका आंसर आपने डिटेल में कमेंट सेक्शन में भी बताना है। इस वीडियो में बस इतना ही, कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए, आपको इसकी कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा टेलीग्राम का, आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके वहां से फ्री ऑफ कॉस्ट सारी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही।